Okay, hello everyone, a very warm good afternoon to all of you. नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है UGC NET Adda247 के इस मंच पर। मेरा नाम है संस्कृति और आप सभी हर रोज़ दोपहर 12 बजे मेरे साथ पढ़ते हैं UGC NTA NET paper 2 Political Science, जिसका कि कोड ज़ीरो टू होता है। तो हर रोज़ दोपहर 12 बजे इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से हमारी राजनीति विज्ञान की कक्षाएं जो हैं वो चलती हैं। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग कविता, कैसी हो? जल्दी जल्दी से सेशन को सभी स्टूडेंट्स क्या करिए, ज्वाइन कर लीजिए। आप मेरे सामने, मतलब आ, <laughs> मेरे पीछे और <laughs> अपने सामने क्या है देख रहे हैं, यहाँ पे क्वेश्चन पेपर लगा हुआ है, ठीक है ना। तो अभी हाल में ही जो आपका जून अटेम्प्ट हुआ था, क्या हुआ था, जो आपका जून अटेम्प्ट हुआ था उसका Shift 1 का पेपर विथ आंसर की, जो आंसर की में सही ऑप्शन, अ, एनटीए ने बताए हैं उनको मैं लेकर के आई हूं। तो जल्दी जल्दी से सेशन को सभी लोग ज्वाइन कर लेंगे सो that आपको दिसंबर वाले एग्जाम के लिए एक थोड़ा सा पता है क्या, एक हिसाब लग पाए कि क्या है आपके एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, ठीक है ना। जून 23 और ये जो, अ, सॉल्यूशंस है वो किसके हैं, Shift 1 के हैं। आपको क्वेश्चन Shift 1 के देखने के लिए मिलेंगे और इसमें भी क्या है, पेपर 2 की हम बात करने वाले हैं जी। किसकी बात करने वाले हैं, पेपर 2 की बात करने वाले हैं। I hope आप सभी को बढ़िया क्लियर तरीके से स्क्रीन पर दिख रहा है, because मैं देख सकती हूँ कि मेरी स्क्रीन, जो स्क्रीन है, माफ करिएगा, वो एकदम क्लियर है। तो I hope आप सभी को भी क्या है, बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा होगा। पहला प्रश्न जो Shift 1 में पॉलिटिकल साइंस के पेपर में पूछा गया था, जल्दी जल्दी से देखो, हम यहाँ पे केवल क्वेश्चंस और उनके solution ही लगाएंगे, ठीक है। फिर जब हम पीवाईक्यू वगैरह इकट्ठे लगाएंगे तब वहां पे सॉल्यूशंस और क्यों यही ऑप्शन हुआ ये देखेंगे, ठीक। तो जिन बच्चों को आंसर की देखनी है, जिन्हें देखना है कि कितना बना कितना नहीं बना, उनके लिए ये खास तौर पे सेशन जो है बहुत हेल्पफुल होने वाला है। पहला प्रश्न था, when open skies agreement between India and USA was signed. तो भारत और अमेरिका के बीच मुक्ताकाश समझौता, ओपन स्काई एग्रीमेंट जो था वो किस वर्ष में, अ, साइन किया गया? आपके पास ऑप्शंस दिए थे 2001, 1995, 2005 या फिर 2010। बताइए आपके हिसाब से क्या सही जवाब होगा, बताएं। अभी का पेपर है, अ, बताना पड़ेगा। बताइए जल्दी जल्दी से बताइए आपके हिसाब से क्या है, कौन सा जवाब सही होगा? क्या लगता है आपको किस वर्ष में इंडिया और यूएस के बीच में क्या साइन किया गया होगा, ओपन स्काई अग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया होगा, ठीक है। और रितु पूछ रही है मैम आईसीटी पेड का, रितु हमारी क्लास लगभग रैप हो गई है, है ना। और जब आपके यूट्यूब पर आईसीटी की क्लास होगी, अलग से मैं स्पेशल क्लासेस कुछ करवाऊंगी, तो उसका टाइमिंग मैं आपको पहले बता दूंगी, ठीक है।
उसका टाइमिंग मैं आपको पहले बता दूंगी। ऐसे यूजुअल रेगुलर बेसिस पे हम क्या करते हैं, क्लासेस नहीं करते हैं। ओके, चलिए तो देखते हैं इस प्रश्न का क्या सही जवाब है। इस प्रश्न का सही जवाब है वर्ष 2005। तो वर्ष 2005 वो साल था जब भारत और यूएसए के बीच में क्या हुआ था, ओपन स्काई अग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया था। मोहम्मद नाजिर अली लिख रहे हैं, हम न्यू स्टूडेंट हूँ। हेलो मोहम्मद नाजिर अली, कैसे हो, कैसे हो? अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आप सभी से क्या पूछा गया था? अगला प्रश्न पूछा गया है कि तिलक जो थे, बाल गंगाधर तिलक जो थे, आ, उनके हिसाब से, उनके पर्सपेक्टिव में स्वराज्य शब्द का क्या मतलब था? तो आप देखो जो इंडियन पॉलिटिकल थॉट है, आईपीटी है, वहां से भी which is your unit three, अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, केवल गांधी और अंबेडकर तक सीमित अब नहीं है प्रश्न, ठीक है। बताइए, हिंदी में भी प्रश्न लगा हुआ है, अंग्रेजी में भी प्रश्न लगा हुआ है। तिलक के हिसाब से तिलक की स्वराज शब्द की परिभाषा का क्या अर्थ था, आपने बताना है। ऑप्शन ए नैतिक आवश्यकता, ये धर्म है, एक कर्तव्य है, ये ऐसा जीवन था जो दूसरों पर केंद्रित और दूसरों पर निर्भर था, इसका अभिप्राय आत्मनियंत्रण और आत्मिक आंतरिक आध्यात्मिक स्वतंत्रता थी, ठीक है। आपको कोड में बताना है, ये आपके सामने यहाँ पे कोड लिखे हुए हैं। एनटीए ऐसे क्वेश्चंस पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चन पेपर में पूछता है। और मेरे प्यारे साथियों, अगर तुमने असिस्टेंट प्रोफेसर का फॉर्म भर दिया है, मध्य प्रदेश का, राजस्थान का, हरियाणा के फॉर्म आने वाले हैं, ठीक है, तो अपने एमपी अपने असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो क्या करिएगा, वो अपेक्षा रखिएगा कि आपसे जो आयोग है वो पूछने वाला है। बताइए इस प्रश्न का जवाब। सब मूक बन के देख रहे हैं, कुछ कथा चल रही है और हम सुन रहे हैं, है ना। चलो देखो इस प्रश्न का क्या सही जवाब होगा। इस प्रश्न का सही जवाब है option number three, A B and D, ठीक है, A B and D. Common sense वाला क्वेश्चन था, बिल्कुल कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन इसलिए था क्योंकि जो आपका थर्ड वाला स्टेटमेंट है कि ये ऐसा जीवन था, स्वराज्य का मतलब तिलक जो है वो एक इंडिपेंडेंस के लिए क्या थे, फाइटर थे, ठीक है। तो अब वो ऐसा तो नहीं कहेंगे ना कि स्वराज का मतलब ये है कि एक ऐसा जीवन होना चाहिए जहां पर जो क्या है हमारा पूरा ध्यान जो है वो दूसरे क्या कर रहे हैं उस पर केंद्रित हो और हमारी जो निर्भरता है वो क्या है, आत्मनिर्भरता ना हो, वो दूसरों पर हम निर्भर रहे, ऐसा तो कतई नहीं कहने वाले हैं। तो that's why क्या है ऑप्शन नंबर आ, इसका थ्री सही होगा। क्या हुआ भाई, फ्लैश लाइट कम करवाना है, तुम लोगों ने तो मुझे इतना मतलब उच्च स्तर का टेक्निकल वो समझ रखा है, क्या दिक्कत आ रही है लाइट से, क्या दिक्कत आ रही है बताना जरा। ठंड रखो बेटा, मेरे को यहाँ पे कम से कम 25-30 तारें लगी हुई है अगर मैं गिन पा रही हूँ तो, और अगर एक भी तार हिला दूंगी पूरी क्लास चौपट हो जाएगी। क्लास तो चौपट हो ही जाती है। दिख नहीं रहा है क्लियर, रुक जाओ रुक जाओ, मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है। अपने बोर्ड की थोड़ी सी अपने अपने उसकी स्क्रीन की ब्राइटनेस बढ़ाओ जरा, जरा मैं फोन पे देखूं कैसे नहीं दिख रहा है। Let me सी, क्लियर नहीं दिख रहा है बेटा। मेरे फोन पे 360p पे चल रहा है वीडियो और बहुत आराम से दिख रहा है, बहुत आराम से दिख रहा है। मेरे फोन पे 360p पे मैं चला के देख रही हूँ, यहाँ साइड में रख लेती हूँ इसलिए, है ना। तो रुक जाओ, बुलाया है टीम को, आके वो ब्राइटनेस कम कर देगी, अभी पढ़ते हैं, ठीक। चलो, मैंने सोचा था जल्दी जल्दी क्वेश्चन करवाएंगे, उतनी देर हो रही है, खैर कोई बात नहीं। चलिए थर्ड नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न जो है वो आपसे क्या पूछ रहा है, तीसरा प्रश्न जो है वो पूछ रहा है पॉलिटिकल इक्वालिटी के बारे में। तो प्रश्न कहा गया है कि who among the following said political equality therefore is never real unless it is accompanied by virtual economic equality political power. तो ये स्टेटमेंट किसने कहा है, देखिए कि आ, इसलिए राजनीतिक समानता कभी भी वास्तविक नहीं होती है जब तक उसके साथ आभासी आर्थिक समानता राजनीतिक शक्ति ना जुड़ी हो। तो ये स्टेटमेंट किसने कहा है आपको बताना है। क्या ये स्टेटमेंट जे एस मिल का है, या फिर ये स्टेटमेंट हेरोल्ड जे लास्की का है, या फिर जॉन कोट्स्की का है, या फिर अल्फ्रेड कोबन का है? ये स्टेटमेंट किसका स्टेटमेंट है बताइए, बताइए बताइए किसका स्टेटमेंट है ये, बताएं किसका स्टेटमेंट है ये। चलिए आंसर देखते हैं, ये स्टेटमेंट किसने कहा है पॉलिटिकल इक्वालिटी के बारे में। ये स्टेटमेंट हेरोल्ड जे लास्की ने कहा है, ठीक है ना। ये जो स्टेटमेंट आपके सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ है वो क्या है, हेरोल्ड जे लास्की का स्टेटमेंट है पॉलिटिकल किसके बारे में, इक्वालिटी के बारे में, कि पॉलिटिकल इक्वालिटी जो है वो इकोनॉमिक इक्वालिटी और पॉलिटिकल पावर के बिना क्या है, अधूरा है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या पूछा गया था। चौथा प्रश्न पूछा गया, which of the following association और group has lashed out at, uh, lashed out at Maoism and branded the Hawthorne researcher as cow sociologist. तो एक आप कह सकते हो बहुत बड़ा स्टेटमेंट है कि आ, कौन सा ऐसा एसोसिएशन था जिसने जो एल्टन मेयो है, ठीक है ना, उनका जो आइडियोलॉजी था, मेयोनिज्म जो था, ठीक है ना, मेयोवाद जो था, उसकी कड़ी आलोचना करी और हॉथॉर्न का जो पूरा का पूरा रिसर्च था, उसके रिसर्चर्स थे, उन्हें क्या कहा, उन्हें काउ सोशोलॉजिस्ट, जो गाय सोशोलॉजिस्ट होते हैं ना, वो कह करके पुकारा। ऐसा किन लोगों ने कहा था मेयोवाद और हॉथॉर्न के जो अनुसंधान करता है उनके बारे में? ठीक है, सी तुक्का है, राकेश कह रहे हैं बी, ओके ठीक है, राकेश का कहना है बी और कुछ बच्चों का कहना है सी। लेट्स सी इस क्वेश्चन का क्या सही जवाब है। ऑप्शन में बहुत सारे अलग-अलग एसोसिएशन के नाम लिखे हुए हैं, चाहे वो यूनाइटेड किंगडम की यूनाइटेड पोस्टल वर्कर्स की एसोसिएशन हो, चाहे वो संयुक्त राज्य अमेरिका की यूनाइटेड ऑटो वर्कर हो, चाहे वो फ्रांस की यूनाइटेड कोल वर्कर्स हो, या फिर जर्मनी के फेडरल टीचर्स हो। ठीक है, चलिए देखते हैं इस प्रश्न का क्या सही जवाब है। इस प्रश्न का सही जवाब है option number B, that is United Auto Workers in USA. तो यूएसए का जो यूनाइटेड ऑटो वर्कर्स का एसोसिएशन था, उन्होंने जो मेयोनिज्म है या फिर हॉथॉर्न एक्सपेरिमेंट है उसको क्या कह के बुलाया, उसको काउ सोशोलॉजिस्ट के नाम से बुलाया था। ठीक है, अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। सेशन को लाइक एंड शेयर आजकल आप लोग नहीं कर रहे हैं। चलिए भाई, क्या कहा जाए, जैसा कर रहे हैं बहुत ठीक ही कर रहे होंगे, है ना। चलिए, तो अगला प्रश्न, पांचवा प्रश्न पूछा गया आप सभी से कि विभिन्न राज्यों के राज्यपालों की विशेष शक्तियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है वो गलत है। ठीक है ना, यहाँ पे एक, अ, क्या दिया गया है, कुछ पेयर दिए गए हैं और जो गवर्नर को पावर दी जाती है उसके बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया है। हेलो वैभव जी, कैसे हैं? चलो बताओ, महाराष्ट्र, विदर्भ और मराठवाड़ा के लिए अलग विकास बोर्ड, तेलंगाना रा, रायल सीमा क्षेत्र के लिए अलग विकास बोर्ड, असम राज्य में अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों का प्रशासन या फिर मणिपुर राज्य के पर्वतीय क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में। ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन देख के मुझे भी बहुत अजीब लगा कि इस तरीके का क्वेश्चन क्यों और कैसे, इस तरीके का क्वेश्चन क्यों और कैसे।
आवाज वगैरह आ रही है? हम्म, चलिए ऑप्शन ए बता रहे हैं बच्चे, ठीक है, चलो ऑप्शन ए बता रहे हैं महाराष्ट्र, विदर्भ और मराठावाड़ा के लिए अलग विकास बोर्ड, ठीक है। अलग-अलग राज्यों में जो गवर्नर होते हैं उनको अलग-अलग शक्तियां भी प्रदत्त होती हैं, उसके संदर्भ में बताना था। और इस प्रश्न का सही जवाब होगा, इस प्रश्न का भी सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू तेलंगाना। इनकरेक्ट बताना है क्योंकि आपको करेक्ट नहीं बताना है, आपको इनकरेक्ट बताना है। तो जब आप इनकरेक्ट बताओगे तो इनकरेक्ट में क्या है, Telangana separate development board for Rayalaseema region, ठीक है। ये जो युगम है, ये जो मैच है वो क्या है, गलत है और आपको गलत वाला ही बताना था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न देखिए। चलिए गांधी के अनुसार, बहुत ज्यादा ही ऐसा हल्का क्वेश्चन, ऐसा हल्का क्वेश्चन, गांधी के अनुसार तीन चार ऑप्शन लिखे हैं, ठीक है, कि आ, साध्य और साधन के बीच कोई संबंध नहीं है, साध्य साधन को न्यूचित ठहराता है, या फिर साधन महत्वपूर्ण नहीं है, या फिर साध्य और साधन परस्पर संबंधित हैं। बहुत ज्यादा बेसिक क्वेश्चन, मतलब क्या बोला जाए <laughs> ये क्यों पूछ लिया <laughs> क्यों? <laughs> लास्ट वाला क्वेश्चन देख के भी मुझे लगा कि क्यों पूछ लिया ये क्वेश्चन, और उसके जस्ट बाद ये वाला जब क्वेश्चन देखा तो इसको देख के भी मुझे <laughs> क्यों भाई, क्यों एनटीए वाई, जनता जानना चाहती है क्यों, ठीक है। ऑप्शन डी, इसमें तो कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है ना, इसमें तो कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है कि आ, और कुछ ऑप्शन होगा। हम्म, ऑप्शन डी ही होगा पक्का, पक्का से ऑप्शन डी होगा। चलो तो इस प्रश्न का जी हाँ बिल्कुल सही <laughs> जवाब है ऑप्शन नंबर डी होगा। तो गांधी जो है वो कहते हैं कि साध्य और जो साधन है वो क्या है, वो इंटर रिलेटेड होते हैं, ठीक है। चलिए हाँ जी, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है ये। अगला प्रश्न, सातवां प्रश्न, the governor is entrusted with pardoning powers which include the power to। तो गवर्नर की जो पार्डनिंग की, क्षमादान की शक्ति है, उस क्षमादान की शक्ति में कौन कौन सी बातें जो हैं वो इंक्लूडेड हैं आपको बताना है, ठीक है। और यहाँ पर कोड में प्रश्न दिया गया है, मतलब कि राज्यपाल को जो प्रदत्त क्षमादान की शक्ति है उसमें कौन कौन सी शक्तियां शामिल होती हैं बताइए। दंडादेश को स्थापित करना, दंडादेश में परिवर्तन, दंड का परिहार, क्षमा करना, कौन कौन सी शक्तियां, कौन कौन सी शक्तियां? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी, मतलब वन टू थ्री फोर, क्या कॉम्बिनेशन? ये आपके सामने क्या लगा हुआ है, कोड लगा हुआ है, ठीक है, ये आपके सामने कोड लगा हुआ है। तो जो तेजस्वी बच्चे क्लास छोड़ के अभी जा रहे हो ना, ऐसे पेपर छोड़ के भी चले जाना, तुम्हारा बड़े अच्छे से क्वालिफाई हो जाएगा फिर पेपर, है ना।
जो तेजस्वी बच्चे क्या कर रहे हैं, क्लास छोड़ के जा रहे हैं, बीच बीच में घूम फिर के आते हैं, है ना, कि इधर भी झांक लें उधर भी झांक लें थोड़ा, यूट्यूब पे इंस्टाग्राम पे, अपना क्या करिएगा, पेपर भी ऐसे छोड़ दीजिएगा। बिल्कुल इस प्रश्न का सही जवाब है all option number one. Yes, option number A या फिर option number one, A B C D only. अब यहाँ पे फिर मैं टोकूंगी तो तुम लोगों को बुरा लगता है, लेकिन ऑप्शन ए का मतलब तो केवल सस्पेंडेड दी सेंटेंस है ना, सस्पेंड दी सेंटेंस है। ऑप्शन ए जो तुम लोग ए लिख रहे हो इसके हिसाब से अगर मैं जाऊं, इसके हिसाब से जाऊं तो ऑप्शन वन जो है वो करेक्ट होगा ना। ऑप्शन वन अगर की ऑप्शन वन की बात कर रही हूँ, इसका मतलब ये है, लेकिन अगर मैं केवल ए लिख दे रही हूँ तो ए का मतलब तो ये होता है ना। गलती मत करना एग्जाम में, बहुत सिली मिस्टेक है, गलती कर देते हैं। सक्सेस जी अपना असली नाम बताइए, अपना असली नाम बताइए। एक बार समझा दिया, बाकी तुम्हारा मन है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन भी बहुत इजी क्वेश्चन है। आपको यहाँ पे केसेस दिए गए हैं और उन्हें क्या है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। ठीक है, आपको क्या करना है, सही क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है कि पहले कौन सा केस आया, बाद में कौन सा केस आया। मेनका गांधी बनाम भारत की केंद्र सरकार का मुकदमा, गोलकनाथ और अन्य बनाम पंजाब राज्य का मुकदमा, मिनर्वा मिल्स लिमिटेड और अन्य बनाम भारत की केंद्र आ, सरकार का मुकदमा और केशवानंदन भारती बनाम केरल राज्य का मुकदमा। आपको इन्हें सीक्वेंस में लगाना है। पीवीजे तनवर जी, राधे राधे। बताइए क्या सीक्वेंस होगा, पहले कौन सा केस आया होगा, बाद में कौन सा केस आया होगा, फिर कौन सा केस आया होगा। ऑप्शन वन, टू, थ्री या फिर फोर। इस प्रश्न का सही जवाब है, एक जवाब आ रहा है कि मैम ऑप्शन टू सही है। Let's see इस क्वेश्चन का क्या सही जवाब होगा। Let's see, B बता रहे हैं, बी का मतलब तो कुछ और ही होता है। ऐसे ही करके आना भाई, <laughs> ऐसे ही करके आइएगा, फिर गलत होगा तो बोलना कि मैम एक नंबर से दो नंबर से हमारा क्या रह गया, हमारा नेट रह गया, हमारा जेआरएफ रह गया। बहुत सारे भाई लोग और बहन लोग बैठे भी हैं हमारे ऐसे, है ना, यहीं पे बैठे हैं जिनका एक एक नंबर से रुका हुआ है नेट जेआरएफ। ऑप्शन नंबर टू जो है वो सही है, सी ए डी बी। तो सबसे पहले गोलकनाथ केस आया, उसके बाद फिर क्या आया, उसके बाद केशवानंद भारती केस आया, उसके बाद फिर क्या आएगा, मेनका गांधी बनाम भारत, और उसके बाद फिर मिनर्वा मिल्स केस आया। ठीक है, option number two is the correct answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, आपको यहाँ पे क्या करना है, संवादिनी एक, एक कुछ वर्ड दिया गया है कि संवादिनी जो है उसका किससे संबंध है, ठीक है। संवादिनी जो है वो किससे रिलेटेड है, किस आंदोलन से रिलेटेड है संवादिनी? महिला पर्यावरण आंदोलन से, हिंसा के विरुद्ध दलित नारीवादी आंदोलन से, दलित नारीवादी साहित्यिक आंदोलन से, या फिर उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। किससे रिलेटेड है संवादिनी, बताइए किससे रिलेटेड होगी संवादिनी? हम्म, बताओ बताओ जल्दी जल्दी बताओ। ठीक है, हम्म, ओके। इस प्रश्न का क्या सही जवाब होगा? इस प्रश्न का सही जवाब है कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर थ्री, दलित नारीवादी साहित्यिक आंदोलन से। तो संवादिनी जो है, हाँ, लेकिन लिटरेचर का यहाँ पे एलिमेंट जो है वो याद रखिएगा कि दलित फेमिनिस्ट लिटरेरी मूवमेंट से, तो संवादिनी नाम से ही समझ आता है कि it is something related to संवाद, फिर संवाद को तुम कनेक्ट कर लो लिटरेचर से। तो इस तरीके से भी अगर थोड़ा लॉजिक लगाते तो शायद तुम्हारा जवाब ऑप्शन नंबर थ्री ही होता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है देखिए। अगला प्रश्न आपको मैच द कॉलम दिया है, अच्छा प्रश्न है, बार बार पढ़ाया है मैंने हमेशा से जब से मैं पॉलिटिकल साइंस आपको पढ़ा रही हूँ कि भैया कहीं भी कोई भी लेटेस्ट जितनी भी सबमिट्स होती हैं वो कहाँ हुई, किस नंबर की थी, थीम क्या थी, ये सारी चीज़ें याद रखिएगा। और ऐसा क्वेश्चन पूछा गया, आपको बताना था कि सी ओ पी सत्ताईस जो है वो कहाँ पर हुआ, उन्नीसवां आसियान का सबमिट कहाँ पर हुआ, इकतीसवां अरब लीग सबमिट कहाँ पर हुआ और सातवां ब्रिक्स सम्मेलन जो है वो किस स्थान पर हुआ था। ठीक है, सिटी का नाम लिखा हुआ है, यूफा है, अल्जीरियस है और नोमपेन है और शर्म अल शेख है। आपको मैच करना है, ठीक है, आपको क्या करना है, मैच करना है और बताना है कि कौन-कौन सी सबमिट किस-किस जगह पर हुई थी। आपके पास यहाँ पे कोड लिखे हुए हैं, ठीक है। चलिए फटाफट से इस प्रश्न का जवाब देखते हैं कि ये सारी सबमिट्स एक्चुअल में कहाँ-कहाँ पर हुई थी। ठीक है, कहाँ कहाँ पर हुई थी। चलिए, तो इस प्रश्न का सबसे पहली बात तो जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर वन है। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन मैच कर लेते हैं। ए का फोर है, मतलब जो कॉप ट्वेंटी सेवन है वो कहाँ पर हुई थी, शर्म अल शेख में हुई थी। ठीक है, इसके बाद फिर नाइनटीन्थ आसियान समिट जो है वो कहाँ पर हुई थी, वो हुई थी नोम पेन में। ठीक है, इसके बाद फिर आ, इसके बाद क्या है, इसके बाद थर्टी फर्स्ट अरब लीग जो समिट है वो कहाँ पर हुई थी, वो हुई थी अल्जीरियस में। और इसके बाद सातवां जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन है वो कहाँ हुआ था, यूफा में हुआ था। ठीक है, ओके जी, अब आप सभी क्या करेंगे, एक कृपा करेंगे कि कमेंट सेक्शन में क्या लिखेंगे, आप सभी कमेंट सेक्शन में ये जो जगह है, ठीक है, ये जितनी भी यूफा, अल्जीरियस और नोम पेन और फलाना और फलाना, ये सब कहाँ कहाँ पर है, किस देश में है, ये आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि ये सारी जगह कहाँ कहाँ पर है, किस देश में है, ठीक है, याद रखिएगा। आ, अच्छा चलो एक और क्वेश्चन बता दो, वैसे बहुत हल्का क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में आ सकता है। भारत में जो इस वर्ष एससीओ की समिट होनी है और इसके साथ ही साथ किसकी जी ट्वेंटी की समिट होनी है, कौन कौन से नंबर की है? जी ट्वेंटी समिट कौन से नंबर का समिट है भारत का जो अभी इस साल होना है 2023 में, और SCO that is Shanghai cooperation organisation जो है उसके बारे में भी बताइएगा, जो कि इस बार भारत में, भारत जो है अगवानी कर रहा है, ठीक है, मुझे नंबर बताइएगा, ठीक है जी। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न देखते हैं। जी हाँ, इस बार का पेपर जो है वो काफी ज्यादा टफ आया था, बहुत टफ साइड पर था, ये लगभग हर स्टूडेंट ने कहा है। चलो, हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट जो है वो किससे संबंधित है, आपको ये बताना है। हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट जो है वो किससे संबंधित है? अमेरिका भारत परमाणु समझौते से, उन्नीस सौ बासठ के चीन भारत युद्ध से, या फिर ब्रिक्स देशों का जो आविर्भाव था उससे, या फिर मध्य एशियाई परमाणु हथियार मुक्त क्षेत्र संधि से, किससे रिलेटेड है हेंडरसन ब्रुक्स प्रतिवेदन? हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट जो है वो किस बात से, किस इवेंट से रिलेटेड है, बताइए किससे रिलेटेड है? ऑप्शन वन, टू, थ्री या फिर फोर। ठीक है, ऑप्शन फोर, टू बता रहे हैं, that is Indo China war, और इस प्रश्न का सही जवाब क्या है, 1962 का इंडो चाइना वॉर से ही रिलेटेड है। कौन सी रिपोर्ट? हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट। ठीक, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे? अगला प्रश्न पूछ रहा है कि सावरकर हिंदू महासभा के अध्यक्ष किस वर्ष में बने? ठीक है, जो क्या है, विनोद दामोदर सावरकर हैं, ठीक है, वी डी सावरकर हैं, वो क्या है, इसे कैसे हो सकता है भाई?
जिन बच्चों को क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, है ना भाई, ये देखो, अगर आप देख पा रहे हो तो शायद रिफ्लेक्शन ज़्यादा है, बट मैं अपने फ़ोन पे 360p पर चला रही हूँ और मुझे बहुत क्लियरली दिख रहा है। अगर आप भी अपने वीडियो की क्वालिटी 360p करके रखोगे आपको बहुत आराम से दिखेगा। और मेरा फ़ोन भी छोटा है जिसमें मैं अभी देख रही हूँ, बहुत छोटा, इतना सा है, ठीक है, इतना सा है बस। तो प्लीज़ अपने वीडियो की क्वालिटी 360p पर कम से कम करके एजुकेशनल, अ, वीडियोस देखा करो। यार तुम लोग एक बात बताओ, सारे टीचर से ऐसे ही बात करते हो? सभी, मतलब जितने एडटेक में लोग पढ़ाते हैं सबसे ऐसे ही एटीट्यूड में बात, इतना ही रूड बात करते हो, इतना ही रूड बात करते हो, या ये वीआईपी ट्रीटमेंट मुझे बस देते हो? आज बता दो यार। मैंने कहा कि मैंने टेक्निकल टीम को बुलाया है, टीम आ जाएगी, वो सुधारेगी। यहाँ पे बहुत सारे वायर्स लगे हुए हैं, अगर मैं एक भी वायर से छेड़छाड़ करूँगी आपको पूरा वीडियो बंद हो जाएगा। 360p पे तो बराबर का दिखेगा ना, अब चाहे वो एंड्रॉयड फ़ोन हो चाहे कोई और सा हो। ऐसी बातें करने लगते हो बिल्कुल तुम लोग। फिर मुझसे आता होता तो मैं कब का कर दिया होता मैंने। इतना रूड होने की आवश्यकता है नहीं वैसे, पर ठीक है भाई, बोलने का अधिकार है, आप ही लोग तो यहाँ पे करता धरता है, जो चाहे वो बोलिए। इस प्रश्न का सही जवाब है 1937। तो जो वीर सावरकर हैं वो हिंदू महासभा के किस वर्ष में अध्यक्ष बने? 1937 में अध्यक्ष बने। ठीक है, कब अध्यक्ष बने? 1937 में अध्यक्ष बने। अगले प्रश्न पर चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न पूछा गया है आपसे क्या, फिर यहाँ पे आपको मैच द कॉलम करना है। यहाँ पे बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, करंट अफेयर टाइप का क्वेश्चन है कि अलग-अलग एनर्जी कंपनी लिखी हुई है, मतलब एनर्जी से रिलेटेड कोल की या किसी भी चीज़ की जो पेट्रोलियम की कंपनीज होती हैं बड़ी-बड़ी, उनके नाम लिखे गए हैं। एक तरफ एक कंपनी का नाम टोटल है, फिर क्या है पेट्रोनास है, पेट्रोनास है, फिर सिनोपैक है, फिर अरामको है। और ये जो कंपनियां हैं वो किस देश में हैं आपको उससे मैच करना है। ठीक है, मलेशिया, चाइना, सऊदी अरेबिया और फ्रांस, यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, ठीक, करिए, मैच करिए और बताइए। अरामको का नाम तो जरूर सुना होगा, कुछ और सुना है चाहे नहीं, वरना तो फिर करंट अफेयर पढ़ो ही मत, न्यूज पढ़ो ही मत, अगर अरामको का नाम नहीं सुना है तो। अब आप बोलोगे कि मैम ये तो पेपर वन का क्वेश्चन है, है ना, ये तो पेपर वन का क्वेश्चन है, वहां पे हम पढ़ते हैं एनर्जी, पोल्यूशन, ये सब पीडीई वाले सेक्शन में, पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट एंड। लेकिन जो हमारा पेपर टू है पॉलिटिकल साइंस है, उसमें जो ग्रीन पॉलिटिक्स वाला सेक्शन है ना, उसमें भी ये सारी चीज़ें आती हैं, उसमें भी ये सब कुछ आता है, और एनटीए कुछ भी पूछता है, जो उसका मन है वो पूछ लेगा। ठीक है, ऑप्शन डी बता रहे हैं, डी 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 तो ये है वन टू थ्री फोर। ठीक है, चलो ऑप्शन फोर बता रहे हैं। लेट्स सी इस क्वेश्चन का सही मैच क्या होगा। अरामको कहाँ की कंपनी है, इतने लिख दो, कहाँ की है, चलो लिख दो, सुना है तो बताओ कहाँ की है, फिर कहाँ की है लिखो, इतनी देर में तो गूगल हो जाता है यार। चलो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, क्या सही जवाब है? ऑप्शन नंबर फोर। तो सबसे पहले टोटल नाम की जो कंपनी है वो कहाँ पर है? फ्रांस की कंपनी है। ठीक है, इसके बाद फिर पेट्रोनास नाम की जो कंपनी है वो कहाँ की है? मलेशिया की है। इसके बाद फिर सीनोपैक नाम की जो कंपनी है वो चीन की है, और अरामको नाम की जो कंपनी है वो बहुत ही फेमस क्या है, one of the biggest petroleum, I think petroleum को से डील करने वाली जो कंपनी है वो कहाँ की है? सऊदी अरब की कंपनी है। Option number four is the correct match for this question. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला प्रश्न पूछा है कि कनाडा में एक क्या है, बुद्धिस्ट स्टडी का सेंटर है। ठीक है, पूरा क्वेश्चन पढ़ लो पहले कि Nalanda college of Buddhist study Canada, ठीक है, ये एक कॉलेज का नाम है। इस कॉलेज को कनाडा में किसने स्थापित किया था, किस व्यक्ति ने इस कॉलेज को स्थापित किया था? अश्वघोष, सुवंदा एच जे सुगुन सुगुनासिरी और चंद्रकीर्ति या फिर बुद्ध घोष। किस व्यक्ति ने इस सेंटर को क्या किया था, एस्टैब्लिश किया था? Nalanda college of Buddhist study, जो कि कहां पर है, कनाडा में स्थापित किया गया है। अभी दिख रहा है क्लियर कि अभी भी ब्राइटनेस है? हम्म, तुम लोगों ने तो वो वाला जोक बिल्कुल क्या कर दिया, सार्थक कर दिया कि कोई बेचारा सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, लड़का या लड़की कोई भी, तो उससे उसकी मम्मी कहती हैं कि क्या मतलब हुआ तेरी पढ़ाई में इतना पैसा लगाने का जब तू घर की मिक्सी नहीं सुधार सकती, और ये घर का एसी जो खराब हो रखा है ये कौन सुधारेगा, और पापा की बाइक भी खराब हो गई है उसको कौन सुधारेगा, क्या मतलब हुआ तेरा इंजीनियरिंग करने का, कैसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, है ना। तुम लोगों ने तो आज बिल्कुल उसी जोक को सार्थक कर दिया। चलिए जी, इस प्रश्न का सही जवाब है option number two, that is हम्म, एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ जी, इस प्रश्न का सही जवाब है option number 2, Suvanda H J Suguna Siri. ठीक है, ये कौन है? ये जो व्यक्ति हैं इन्होंने क्या किया है, इन्होंने कनाडा में, अ, Nalanda college of Buddhist study नाम का जो एक सेंटर है उसे क्या किया है, उसे एस्टैब्लिश किया है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है which of the following are the tools of executive control over administration. बड़ा अच्छा प्रश्न है, लॉजिकल प्रश्न है। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन प्रशासन पर कार्यपालिका के नियंत्रण के साधन है। सिविल सेवा संहिता, कर्मचारी एजेंसी, बजट अध्यादेश या फिर सरकारी अधिकारियों के विरुद्ध मुकदमे। और आपके पास फिर बाकी कोड्स हैं एंड आपको बताना है। नहीं, इसमें मुंह बनाने की क्या बात है, सही तो है, यही तो कंपैरिजन कर रहे हो तुम लोग मेरे को चिल्ला चिल्ला के, ब्राइटनेस के लिए, इसके लिए, उसके लिए, कुछ भी मतलब। चलो इस प्रश्न का सही जवाब देखते हैं। इस प्रश्न का क्या सही जवाब होगा? इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3। तो क्या है कि एग्जीक्यूटिव कौन-कौन से टूल्स होते हैं, कौन-कौन से माध्यम होते हैं जिन माध्यमों का प्रयोग करके जो कार्यपालिका है उस पर क्या है, उस पर, अ, एग्जीक्यूटिव सॉरी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो प्रशासन है उस पर क्या है, कार्यकारी जो कंट्रोल है वो लगाया जा सकता है। तो किन-किन माध्यमों से, सिविल सर्विस कोड के माध्यम से, स्टाफ एजेंसीज के माध्यम से, बजट के माध्यम से, ऑर्डिनेंस के माध्यम से। ऑप्शन ई कैसे हो जाएगा, स्वीट अगेंस्ट पब्लिक ऑफिशियल्स ये नहीं होगा, ये कैसे होगा भाई, ये कैसे होगा, कैसे होगा ये? Option number 3 is the correct answer, A B C and D होगा, ई नहीं होगा। ई को ही एलिमिनेट कर दोगे तो अपने आप जवाब आ गया इस क्वेश्चन में, तो इस क्वेश्चन में तो अपने आप जवाब आ गया। अगला प्रश्न, Which of the following is not listed in the classification of colonialism given by Nancy Shoemaker? तो नैन्सी शूमेकर, अब यहाँ पे एक फैक्ट तो यहीं पे हो गया। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आते हैं एनटीए में हमेशा कि जो क्या है, पहले एनटीए ने एक फैक्ट वाला क्वेश्चन पूछा, फिर उसको ही घुमा के उस फैक्ट के बारे में कहीं बहुत आगे जाके पूछ लिया। तो ध्यान रखिएगा कि कॉलोनियलिज्म के अलग-अलग टाइप्स जो हैं उसका वर्गीकरण जो है वो किसने दिया है, वो नैन्सी शूमेकर ने दिया है। अब प्रश्न पूछा है कि नैन्सी शूमेकर ने जो कॉलोनियलिज्म के क्लासिफिकेशन दिए हैं उसमें किस प्रकार का एक क्लासिफिकेशन जो है वो इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है ना, सूचीबद्ध नहीं है, आपको बताना है। Extractive colonialism, trade colonialism, legal colonialism and cultural colonialism. Option A B C या फिर सॉरी ऑप्शन 1 2 3 या फिर 4, बताइए।
बताएं इस प्रश्न का जवाब क्या होगा? इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर। तो नैन्सी शूमेकर ने जो उपनिवेशवाद का वर्गीकरण दिया है उसमें वो एक्सट्रैक्टिव कॉलोनियलिज्म की भी बात करती हैं, ट्रेड कॉलोनियलिज्म की भी बात करती हैं, लीगल कॉलोनियलिज्म की भी बात करती हैं, लेकिन कल्चरल कॉलोनियलिज्म की बात नहीं करती है। एक ही क्वेश्चन से दो बातें तुमने सीख ली, अगर ऐसे सीख के पढ़ोगे तो ज़्यादा चांसेस बढ़ेंगे नेट जेआरएफ होने के। कि कॉलोनियलिज्म का क्लासिफिकेशन नैन्सी शूमेकर ने दिया और तीन प्रकार के कॉलोनियलिज्म के बारे में बात करी करिए और देखेंगे कि और कितने प्रकार के होते हैं, लेकिन तीन प्रकार की तो बात करी ही है, है ना। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि जी ट्वेंटी के बारे में कौन-कौन से स्टेटमेंट्स जो हैं वो करेक्ट हैं, आपको बताना है। जी ट्वेंटी के बारे में कौन-कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। It has twenty sovereign nations only as its member. The group includes almost all twenty leading economies of the world. फिर G twenty operates as an information forum to promote dialogue between finance minister, central bank and heads of government. And option D कह रहा है it represents the emergence of new institutional world order. Options का आपके पास कोड दिया हुआ है, आपको कोड के हिसाब से वन टू थ्री फोर कोड के हिसाब से बताना है, आपको कोड के हिसाब से बताना है। बी सी एंड डी, ठीक है। और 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 ठीक है, राकेश का जवाब भी आ रहा है, बी आ रहा है टू, और वैभव का जवाब भी आ रहा है टू। और बाकी जनता क्या कर रही है भाई? बाकी जनता दर्शक बनी हुई है बस। हम्म, चलिए इस प्रश्न का जी हाँ सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर टू होगा, है ना, ऑप्शन नंबर टू होगा। तो ये तो डिस्कशन यार एक करोड़ एक बार कर लिया होगा हमने अपनी क्लास में, है ना। नाइनटीन कंट्रीज होती हैं किसमें, जी ट्वेंटी में, और नाइनटीन कंट्रीज हैं या फिर नाइनटीन सावरियन नेशन आप बोल सकते हो, और एक क्या है यूरोपियन यूनियन है जो कि क्या है एक सुप्रा नेशन स्टेट है, ठीक है ना, सुप्रा नेशन स्टेट है। अब जिन्हें सुप्रा नेशन स्टेट नहीं पता है वो क्या करेंगे, वो पेड क्लास में आएंगे, वहाँ पे ये सारी चीज़ें बहुत इत्मीनान से बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ सब कुछ इंक्लूड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे भी पढ़ाएंगे, यहाँ पे <laughs> यूट्यूब पे भी पढ़ाएंगे, लेकिन यूट्यूब का स्केड्यूल मत पूछना कि कब, ठीक है। लेकिन पेड में ये सारी चीज़ों का क्योंकि स्केड्यूल ऑलरेडी बना हुआ है तो इसलिए याद है कि हाँ पेड में है, अलग से, अलग से है एकदम, ठीक है।
तो यूरोपियन यूनियन जो है वो एक सावरियन नेशन नहीं है, it is a supra national state, nation state, that's why 19 plus 1 European Union की क्या है, सदस्यता है। अब भारत जो है वो एक और सदस्य को यूरोपीय, माफ करिएगा, जी ट्वेंटी में जोड़ने की बड़ी ज़्यादा क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है। और India is trying its best कि जब जी ट्वेंटी की जो मेन समिट होगी उस समय पर इस जो एक एंटिटी है, वो देश है, वो ग्रुप है, वो क्या है आप बताओगे, उसको क्या किया जाए, जी ट्वेंटी में ज़रूर जोड़ा जाए। और भारत का भी कई सारे देश समर्थन कर रहे हैं। किस एक नए सदस्य को जोड़ने की बात करी जा रही है जी ट्वेंटी में जिसका समर्थन भारत दे रहा है, नाम बताओ, जल्दी नाम बताओ यार। भारत में जी ट्वेंटी हो रही है, तुम्हें एक एक चीज पता होनी चाहिए कि कहाँ, कब, क्यों, कैसे, किस लिए। बताओ कौन से नए सदस्य को जोड़ने की बात करी जा रही है यूरोपियन यूनियन में? नहीं, साउथ अफ्रीका नहीं, साउथ अफ्रीका नहीं है। बताइए। अफ्रीकन यूनियन को, जिसे हम एयू कहते हैं, जो कि हमारे सिलेबस में भी है और बहुत बार अच्छे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एयू से, ठीक है। तो अफ्रीकन यूनियन को जोड़ने की बात करी जा रही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न। हम्म अगला प्रश्न पूछा जा रहा है नियो रियलिज्म से। तो जो अंतरराष्ट्रीय क्या है, अंतरराष्ट्रीय संबंध है, इंटरनेशनल रिलेशन है, उसमें आ, क्या बोलते हैं, जो न्यू रियलिज्म की क्या है आइडियोलॉजी है, थियरी है, उससे रिलेटेड ऑप्शंस हैं, बताइए। Which of the following are correct, सही बताना है, are correct regard to neo realism in international politics. Internationalist anarchy necessarily tends towards tension, conflict and possibility of war. Option B, C, D देख लो। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका कोड भी लिखा हुआ है, तो आपको कोड में जवाब देना है, याद रखिएगा। आपको कैसे जवाब देना है, आपको कोड में जवाब देना है। बताइए हिंदी में अगर आप देखना चाहें प्रश्न तो ये रहा हिंदी में भी प्रश्न, बताइए। नव यथार्थवाद के संबंध में कौन-कौन से जो कथन है वो सही है, आपको बताना है। कूट यहाँ पे ये दिया गया, ठीक है। राकेश का कहना है ऑप्शन बी, ठीक, ओके। लेट्स सी इस क्वेश्चन का क्या सही जवाब है। यार अभी तक अगर सेशन को लाइक नहीं किया तो कम से कम लाइक तो कर दो, शेयर नहीं कर रहे हो कोई बात नहीं।
इस प्रश्न का सही जवाब देखते हैं। इस प्रश्न का क्या सही जवाब है? इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। तो मैच क्या है सही, ये सही कोड क्या है? ए बी एंड सी, ठीक है, ठीक, A B and C, option number one is the correct answer. जो डी वाला ऑप्शन है वो नियो, नियो रियलिज्म में क्या है, नियो रियलिज्म में नहीं कंसिडर किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है वो नियो रियलिज्म में नहीं कंसिडर किया जाता है क्योंकि हम नव यथार्थवाद की बात कर रहे हैं। Security dilemma can be called as building up stores of military weapons for offensive purposes, ऐसा नहीं है, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। आज के पेपर देख लीजिए और उस हिसाब से अपनी आगे की छः महीने की पाँच महीने की जो रणनीति है वो स्ट्रैटेजी जो है उस हिसाब से तैयार करिएगा। नेट जेआरएफ का एग्ज़ाम अब मैं आपको सही एकदम बताऊं, हल्का नहीं रह गया है। अगर आप हमारे बैच तक के लोगों से पूछोगे वो बोलेंगे अरे ऐसे ही था, थोड़ा पढ़ लो हो जाता, हो जाएगा। लेकिन उसके बाद से जब से एनटीए ने कमान संभाली है आपका एग्जाम लेने की, लेवल बहुत टफ हो गया है। और तुम्हारे कंपटीशन में ये जो यूपीएससी में पीएसआईआर लेते हैं ना, political science and international relations, वो लोग भी आके बैठ रहे हैं, ठीक है। तो जितने ज़्यादा कंपेटिटिव लोग आपके साथ बैठेंगे कंपटीशन उतना टफ होगा। निकलना केवल छः परसेंट ही बच्चों को है, चाहे पच्चीस हज़ार अपीयरिंग हो चाहे पचास हज़ार अपीयरिंग हो, तो इसलिए कंपटीशन जो है वो हाई है। हिसाब किताब देख लीजिए और समझ लीजिए, आप सभी बहुत समझदार हैं ये मैं मान के चलती हूँ। अब आप समझिए आप कितने समझदार हैं या नहीं हैं, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कि who among the following described twelve types of colonialism. तो जैसा कि मैंने कहा था कि एनटीए हमेशा पॉलिटिकल साइंस के पेपर में ये हमेशा ना रिचुअल रहा, it has been a ritual since बहुत सालों से। जब भी मैंने पेपर देखा कि दो तीन क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका जवाब आगे पीछे कहीं क्वेश्चन में आपको मिल जाएगा अगर थोड़ा आप अगर अपना जो लॉजिक है ना, बुद्धि है, वो लगाएंगे तो। तो शूमेकर वाला जो क्वेश्चन था वो हमने पढ़ा था कि कॉलोनियलिज्म के जो क्लासिफिकेशन है नैन्सी शूमेकर ने दिया है उसमें कौन सा नहीं है, ठीक है। तो वहां पे नैन्सी शूमेकर का नाम आया था, अब यही नाम पूछ लिया। इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा? इस क्वेश्चन का जवाब ऑब्वियसली नैन्सी शूमेकर होगा। तीन फैक्ट हो गए इसी क्लास में कि नैन्सी शूमेकर नाम की जो एक महिला है उन्होंने कॉलोनियलिज्म का क्या दिया है, क्लासिफिकेशन दिया है। कितने टाइप के कॉलोनियलिज्म बताए हैं? ट्वेल्व टाइप के बताए हैं, जिनमें से तीन टाइप के हमने पढ़ लिए, एक्सट्रैक्टिव है, लीगल है और एक और कोई सा था, ठीक है, ओके।
तो ऐसे थोड़ा सा क्या करिएगा, लॉजिक आंखें खोल के और दिमाग खोल के काम करिएगा। आज तो मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन में ब्राइटनेस और एडजस्टमेंट और सारा दे मिल रहा है आपको, वहां पे कुछ नहीं मिलेगा। सबसे फुलेस्ट पे होती है ब्राइटनेस। एग्जाम देना है दीजिए, आंख में दर्द हो रहा है होने दीजिए, कोई नहीं आएगा, nobody is going to come and rescue you, ठीक है। तो उतना मेंटली क्या करके रखिए, सोच के समझ के रखिए। नैन्सी शूमेकर। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न फटाफट से कि ग्लोबलाइजेशन से रिलेटेड प्रश्न है, क्या पूछा है, लेट्स सी। निम्नलिखित में से किसका विचार है कि वैश्वीकरण क्या है, एक रूपांतरणवाद है? तो इनमें से कौन सा व्यक्ति है, C H Dodd, David Held, Stephen Gill या फिर एच डी एस ग्रीनवे? इनमें से कौन सा, ये ये जो चार महानतम व्यक्तियों के नाम लिखे हुए हैं जिनके नाम शायद आप पहली बार सुन रहे होंगे, कोई बात नहीं, इनमें से किस व्यक्ति ने कहा कि जो ग्लोबलाइजेशन है वो क्या है, इज ट्रांसफॉर्मेशनलिज्म, ठीक है ना, रूपांतरणवाद है ग्लोबलाइजेशन। बताइए किसने कहा होगा ये, किसने कहा होगा ये? ये कहा है किसने? ये कहा है डेविड हेल्ड ने। ये स्टेटमेंट ग्लोबलाइजेशन के बारे में किसने कही है? डेविड हेल्ड ने कही है। तो yes, that's all for now, thank you so much everybody for watching. और अगर आपको लगता है कि नेट जेआरएफ की तैयारी के लिए सिलेबस बहुत ज़्यादा है पॉलिटिकल साइंस का, मेंटोरशिप की आवश्यकता पड़ेगी, गाइडेंस की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि एग्जाम में कई बार क्या पढ़ने से ज़्यादा क्या नहीं पढ़ना और क्या कैसे पढ़ना ये आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उसके लिए आप सभी की मदद करने के लिए भैया पेपर टू में जो है पॉलिटिकल साइंस में, उसमें हमारे जो कोर्सेज हैं वो लॉन्च हो चुके हैं। बहुत नॉमिनल कॉस्ट पर कोर्सेज जो है वो अवेलेबल है। PYQ, MCQ, test series वगैरह भी इन्हीं कोर्सेज में है। तो आप क्या कर सकते हैं, इन कोर्सेज को कैसे अवेल कर सकते हैं, अड्डा 24/7 की वेबसाइट पर जा करके और यहाँ पर ऑल कोर्सेज वाले सेक्शन को ओपन कर लीजिएगा। ऑल कोर्सेज वाले सेक्शन को जैसे ही ओपन करेंगे आपको यहाँ पर यूजीसी दिखेगा, यूजीसी पर क्लिक कर लीजिए, UGC NET Political Science पर क्लिक कर लीजिए, आपको चार प्रकार के बैचेस दिखेंगे। एक जो हमारा पहला उज्जवल बैच है पेपर वन का, केवल जहां पर मैं पेपर वन भी पढ़ा रही हूँ, ठीक है। तो पेपर वन उज्जवल बैच एक रनिंग बैच है जहां पे क्लासेस चल रही हैं पेपर वन की। पेपर वन की ही अगर आपको क्या है फ्रेश बैच लेना है कि भाई हमें नए पूरे तरीके से लाइव क्लासेस लेनी है, तो आप उज्जवल 2.0 को अवेल कर सकते हैं। इनकी क्लासेस जो है वो एक तारीख से शुरू होगी, केवल अगर आपको पेपर वन के बैच लेने हैं तो, ठीक है, क्योंकि पेपर वन में बच्चे बहुत अटक जाते हैं, पेपर टू बढ़िया होता है, पेपर वन के कारण नेट जेआरएफ अटक रहा है। तो पेपर वन का क्या है, आप उज्जवल 2.0 अवेल कर सकते हैं टू फोर डबल नाइन की कॉस्ट पर, दस की दस unit with test series, with study material, with PDF, with everything क्या है आपको ये कोर्स अवेलेबल करवाया जा रहा है। कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्हें केवल पॉलिटिकल साइंस का कोर्स लेना है या फिर आप पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए अगर कोर्स लेना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, पॉलिटिकल साइंस का मेगा पैक अवेल कर सकते हैं, जो कि आपके लिए सिक्स टू फोर नाइन के कॉस्ट पर अवेलेबल है। बाय नाउ पर क्लिक करिए। आपको डिस्काउंट के लिए मैं एक ऑप्शन बता देती हूँ, यहाँ पे कूपन की जगह टाइप करिएगा क्या, Y seven Y seven nine two. क्या टाइप करोगे आप, Y seven nine two type करोगे, अप्लाई करोगे, ये पूरा का पूरा कोर्स जो आपको छः हज़ार से ऊपर का पड़ रहा था वो कितने में पड़ जाएगा, फाइव सेवन फोर नाइन पर पड़ जाएगा, ठीक है। तो हरी अप गाइस, क्योंकि बीस तारीख से यहाँ पर हमारी पेड की क्लासेस भी स्टार्ट हो रही हैं पेपर टू की, और इसके साथ ही साथ प्राइसेस जो हैं वो जल्द ही बढ़ने वाले हैं, तो इसलिए कम प्राइस पे और बहुत अच्छी डील आपको मिल रही है। आज ही अवेल करिए पॉलिटिकल साइंस का मेगा पैक। कूपन कोड लगाना वाई सेवन नाइन टू मत भूलिएगा। और कल की क्लास में हम इसी जो क्वेश्चन पेपर लगा रहे हैं फर्स्ट शिफ्ट के, अभी हाल में जो जून में एग्जाम हुआ था आपका UGC NET का पॉलिटिकल साइंस का, उसी को कंटिन्यू करेंगे। अभी के लिए दीजिए इजाज़त, देश की सेवा करते रहिए, मानवता की सेवा करते रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए for regular updates related to your UGC NET, SET, RET, assistant professor examinations. Uh, this is Sanskriti Jain signing off. Take care.